हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Paise Ki Baat में। दोस्तों कल मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पे मैंने अलाहाबाद बैंक और इंडियन बैंक के मर्जर के बारे में बताया था। वहां पे मैंने बताया था कि अलाहाबाद बैंक का IT integration Indian bank के साथ में कंप्लीट हो चुका है और साथ में मैंने ये भी बताया था कि आईएफएससी कोड वगैरह चेंज हो चुका है आपका। लेकिन कुछ चीजें छूट गई थी, जैसे कि मैंने वहां पे debit card के बारे में नहीं बताया था और UPI के बारे में नहीं बताया था कि आपको UPI कैसे यूज करना है। और साथ में कई लोग पूछ रहे थे Customer Care Number क्या होगा, तो इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ अब बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आपके debit card and credit card पे क्या असर पड़ेगा। तो देखो, आपके debit card and credit card में कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा। जैसे आप अलाहाबाद बैंक का जो भी आप debit card या फिर Credit card यूज करते थे वही आपका चलते रहेगा जब तक कि वो एक्सपायर ना हो। जैसे ही वो एक्सपायर होता है, जैसे आप इस debit card का देख सकते हो, इसका एक्सपायरी डेट है यहाँ पे 2025। तो 2025 के बाद में आपको ऑटोमेटिकली इंडियन बैंक का आपको debit card मिल जाएगा। और रही बात Credit card का, तो Credit card का भी जब आपका एक्सपायरी होगा तब आपको मिल जाएगा। वैसे Credit card नॉर्मल लोग काफी कम यूज करते थे अलाहाबाद बैंक का, ज्यादातर गवर्नमेंट एम्प्लॉय लोग यूज करते थे। खैर ये तो बात की बात हो गई, लेकिन आपके debit card and credit card पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा। लेकिन यदि आप बदलना चाहते हो, आपको चुल मचा हुआ है कि आपको इंडियन बैंक का ही debit card यूज करना है, तब आप अपना जो एग्जिस्टिंग आपका जो अलाहाबाद बैंक का debit card था उसको ब्लॉक करके आप नया इंडियन बैंक के ब्रांड के साथ में debit card ले सकते हो। लेकिन आपको रिप्लेसमेंट चार्ज देना पड़ेगा, लगभग 200-300 रुपए आसपास आपका रिप्लेसमेंट चार्ज होगा। जैसा आपका कार्ड होगा उसी तरीके का आपका रिप्लेसमेंट चार्ज होगा, तो वो आपको देना पड़ेगा। उसी प्रकार से यदि हम बात करें आपके UPI पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, तो देखो अब आपका UPI नेटवर्क पूरे तरीके से बदल चुका है। पहले आप अलाहाबाद बैंक के कस्टमर थे, आप अलाहाबाद बैंक के UPI नेटवर्क को यूज करते थे, लेकिन अभी इनका IT integration complete हो चुका है इंडियन बैंक के साथ में, तो अब आपका जो UPI है वो इंडियन बैंक के UPI सर्वर से काम करेगा। तो अब आपको इंडियन बैंक का ही UPI यहाँ पे यूज करना है। उसी प्रकार से यदि हम बात करें आपका Customer Care Number कौन सा होगा, तो देखो जैसे आप अलाहाबाद बैंक के कस्टमर थे तब आप अलाहाबाद बैंक का Customer Care Number यूज करते थे, लेकिन अब आप इंडियन बैंक के कस्टमर बन चुके हैं, तो अब आपको इंडियन बैंक का Customer Care Number यूज करना है। अब आपका इंडियन बैंक का Customer Care Number है one eight double zero four two five triple zero double zero. तो आप इस नंबर को इंडियन बैंक के भी वेबसाइट पे देख सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो आप इंडियन बैंक का वेबसाइट यहाँ पे ओपन है और ये है Customer Care Number one eight double zero four two five triple zero double zero. और यदि आपको कोई समस्या है तो आप इनका सोशल मीडिया हैंडल भी यूज कर सकते हो, जैसे इनके Facebook पे डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हो, लेकिन पता नहीं ये रिस्पॉन्स करते हैं कि नहीं। और वैसे यदि आप अलाहाबाद बैंक का यहाँ पे सर्च करोगे, अलाहाबाद बैंक लिख के, तो यहाँ पे इनका पेज डिलीट कर दिया गया है। तो यदि आप Facebook पे इनको संपर्क करना है तो अब आपको इंडियन बैंक का ही यहाँ पे Facebook पेज को यूज करना है। यहाँ पे डायरेक्ट आप मैसेज कर सकते हो और उनसे कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, या फिर कोई समस्या हो तो आप यहाँ पे इनको बता सकते हो, यहाँ पे स्क्रीनशॉट वगैरह भी भेज सकते हो इनको। लेकिन पता नहीं इनका रिस्पॉन्स क्या रहता है, वो तो देखने की बात है, क्योंकि पता नहीं यार गवर्नमेंट बैंक वाले रिस्पॉन्स सही से देंगे कि नहीं, प्राइवेट बैंक वाले तो सही से रिस्पॉन्स देते हैं। Facebook के अलावा आप ट्विटर पर भी इनको संपर्क कर सकते हो और साथ में आप इंस्टाग्राम पे भी इनसे संपर्क कर सकते हो। आप यहाँ पे मैसेज कर सकते हो और कोई भी परेशानी होगा तो आप इनसे पूछ सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट वगैरह भेज के सॉल्यूशन पा सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा और इस चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।